Hi friends, welcome back to AnitaCooking treasures of taste. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ब्रेकफास्ट रेसिपी, जिसको मैंने आपकी हेल्थ को ध्यान में रखते हुए बनाया है। और आप इस रेसिपी को एक बार बनाकर दो महीने के लिए आराम से स्टोर करके रख सकते हो। तो फ्रेंड्स, आज की ये रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो आप मेरी रेसिपी को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए चलते हैं हम रेसिपी की ओर। 200 ग्राम बेसन लेंगे, एक टेबलस्पून रिफाइंड डालेंगे, एक चम्मच अजवाइन डालेंगे और एक चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हो। अब हम इसको मिलाएंगे, थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे और जैसे हम चपाती का आटा लगाते हैं इस तरह का डो बनाकर तैयार करेंगे। इस तरह से आपका डो बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा लूज़ भी नहीं होना चाहिए, हल्का सा ये सॉफ्ट ही होना चाहिए। अब हम इसको पार्ट में कट कर लेंगे। तो हम यहाँ पर sev बना रहे हैं, उसके लिए हमने किसी मशीन का इस्तेमाल नहीं किया है। यहाँ पर घर में सभी के नॉर्मली कद्दूकस होता है, तो मैंने यहाँ पर कद्दूकस ले लिया है। अगर कद्दूकस भी नहीं है आपके पास तो पूरी उतारने की ये झलर होती है, आप ये भी ले सकते हैं। इसके छेद थोड़े से मोटे होते हैं और अगर ये भी नहीं है तो ये तो यकीनन सभी के पास होती होगी, जिसको हम छोटी झलर यानी पूरी उतारने वाली स्पैचुला बोलते हैं। इसके छेद थोड़े बारीक होते हैं, इनमें बारीक सेल टूटेंगी। और ये छलनी ले ली है जिनमें हम sev को उतारेंगे ताकि इनका जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो ख़त्म हो सके यानी नीचे आ सके। तो ये टोटल सामान हो गए हमारे sev उतारने के लिए। तो हमने यहाँ पर गैस पर कढ़ाई भी चढ़ा दी है। तेल हमारा मीडियम गर्म होना चाहिए। सबसे पहले हम कद्दूकस से सेल तोड़कर आपको दिखाते हैं। ये देखिए, एकदम मार्केट जैसी एकदम लंबी लंबी सेल टूट रही है, बिल्कुल साइज भी वही है और टेक्सचर भी वही है। तो बहुत ही आसानी से कद्दूकस में ये सेल टूट जाती हैं। ये देखिए, बस आप एक बात का ध्यान रखें, जब आप कद्दूकस में सेल तोड़ ले तो इस पर हल्का सा पानी लगाकर रख दे ताकि ये बेसन सूखे ना। तो ये देखिए, सेल का टेक्सचर आपको दिखाई दे रहा होगा। दो से तीन मिनट में मीडियम फ्लेम पर आसानी से ये सिक जाती हैं, एकदम कुरकुरी बनती हैं।
आप इनको थोड़ा सा चलाते हुए सेक लें। बस जब आपको लगे ये सिक चुकी है या ये करारी बोल रही हैं तो आप इनको निकाल लें। मैं इनको छलनी में निकाल रही हूँ ताकि एक्स्ट्रा ऑयल वापस से कढ़ाई में ही जा सके। तो ये तो हुआ हमारा पहला ऑप्शन। अब हम दूसरा ऑप्शन इस्तेमाल करते हैं। अब हम झलर उठा लेते हैं। तो ये मैंने यहाँ पर ले ली है छोटे वाली झलर। आप इससे देखिए थोड़े से बारीक सेल उतरेंगे हमारे। देखिए बस इससे क्या होगा, थोड़ा सा आपको टाइम एक्स्ट्रा लगेगा क्योंकि ये छोटी होने के कारण इसके छेद भी बारीक हैं और इसमें छेद भी कम हैं, तो थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा। ये देखिए तो इसमें भी आसानी से सेल टूट चुके हैं। ये मैंने निकाल लिए यहाँ पर। अब बचता है हमारे पास तीसरा ऑप्शन। तो ये मैंने बड़े वाली झलर ले ली है, तो इसमें सेम इसी तरह के सेल टूटेंगे जैसे हमने कद्दूकस से तोड़े हैं, या आप बोल सकते हो टेक्सचर इनका वही है, देखने में सेम इसी तरह से लग रहे हैं जैसे हम मशीन से तोड़ते हैं या फिर मार्केट से लेके आते हैं। ये देखिए, तो आपने देखा कि हम घर में ही कुछ चीज़ों से ये नाश्ता, ये सेल या बच्चों की पसंद होती है, इनको dalsel बोला जाता है, तो आसानी से हमने घर पर ही तोड़कर तैयार कर ली है। तो आप इनको स्टोर करने के लिए किसी एयर टाइट कांच के कंटेनर का इस्तेमाल करें। आराम से महीना दो महीना कहीं भी जाने वाले नहीं हैं। तो फ्रेंड्स, आज की ये रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो आप रेसिपी को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।